तरीके से। Yield, Yield वर्ब भी है और नाउन भी है, ठीक। जब Yield वर्ब है, जब Yield वर्ब है तो उसका मतलब होता है घुटने टेकना, घुटने टेक देना। Yield जब वर्ब है तो उसका मीनिंग है घुटने टेकना, और जब नाउन है तो उसका मतलब होता है उपज। क्या मतलब होता है? उपज। खेती में जो पैदावार होती है उसको Yield बोलते हैं। ये याद रखिएगा कि जब उपज की बात आती है तो Yield की जगह हम यील्ड्स बोलते हैं, ठीक, प्लूरल फॉर्म में इस्तेमाल करते हैं। और जब घुटने टेकने की बात है तब तो वो वर्ब हो गई, और जब Yield वर्ब है तो उसकी सेकेंड फॉर्म होती है यील्डेड, और थर्ड फॉर्म भी होती है यील्डेड, ठीक। तो घुटने टेकना, हार मान लेना या फिर खेती की उपज। एग्जाम्पल देखिए, अ रेजिलिएंट पर्सन, रेजिलिएंट मतलब जो फ्लेक्सिबल है, रेजिलिएंट जिसे हर स्थिति से निपटना आता है, है ना, और जिसे हर स्थिति से निपटना आता होगा वो काहे घुटने टेकेगा, काहे घुटने टेकेगा, क्यों टेकेगा घुटने, है ना। रेजिलिएंट होना अपने आप में एक योग्यता है सर। हर व्यक्ति के अंदर रेजिलियंस नहीं होता, हर व्यक्ति रेजिलिएंट नहीं होता। एक पेड़ तूफान आने पर सख्त सीधा खड़ा रहता है और तूफान के तेज होने पर टूट के गिर जाता है, और एक पेड़ समझदार होता है वो झुक जाता है ताकि तूफान निकल जाए, फिर वो सीधा खड़ा हो जाएगा। जो पेड़ झुक जाता है, तूफान के निकलने का वेट करता है, वो रेजिलिएंट ट्री है एक तरीके से, समझ रहे हैं। So a resilient person never yields to adversities. Adversities का मतलब होता है विपरीत परिस्थितियां, ठीक, विपरीत परिस्थितियां, विषमताएं जिनको आप कह सकते हैं, विषमताएं ये। सो, एक फ्लेक्सिबल आदमी कभी भी विषम परिस्थितियों के आगे घुटने नहीं टेकता। अच्छा, ये याद रखिएगा कि जब भी कभी हार मानने की बात, ध्यान से सुनिएगा, हार मानना, घुटने टेकना, हार मानना एक ही जैसी बात आई। तो जिससे आप हार मानोगे या जिसके आगे घुटने टेकोगे वो कोई व्यक्ति हो सकता है, वो कोई राजा हो सकता है, सरकार हो सकती है, व्यक्ति हो सकता है, वो कोई परिस्थिति भी हो सकती है, समझ रहे हैं, दुख हो सकता है, है ना, और वो किसी प्रकार की बीमारी भी हो सकती है। जैसे बहुत से लोग कोविड से मर रहे हैं, हाँ बेचारे, तो वो क्या है, हार ही तो मान रहे हैं उस बीमारी से। तो जब हार मानने की बात आए तो आगे चाहे बीमारी हो, बीमारी हो, चाहे परिस्थितियां हो, चाहे व्यक्ति हो, ठीक, आप कौन सा प्रेपोजिशन लगाओगे, याद रखिएगा टू लगाओगे। और ये सिर्फ Yield के साथ नहीं है, हार मानने के साथ है। हार मानने के लिए लूज भी बनाया गया, हार मानने के लिए सरेंडर भी बनाया गया, हार मानने के लिए सकम्ब भी बनाया गया। लो।
गिव इन बनाया क्या गिव अप बनाया? ये देखिए, ये कैपिचुलेट, गिव इन, सरेंडर, सकम, ये सबमिट, सब के सब जो है टू ही लगाते हैं आगे, क्योंकि सबका मतलब है घुटने टेकना, हार मानना। तो याद रखिएगा सर, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं सर, कि जब आप हार मानेंगे, जब कोई भी हार मानता है, तो चाहे वो व्यक्ति से हार माने, परिस्थितियों से हार माने, बीमारी से हार माने, तो जो भी प्रेपोजिशन, जो भी वर्ड यूज होना, चाहे वो Yield हो, चाहे वो सकम हो, और जैसे बीमारी के आगे घुटने टेकने के लिए सकम वर्ब का इस्तेमाल किया जाता है, तो प्रेपोजिशन लेकिन टू ही आना चाहिए, याद रखिएगा, ठीक। और एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, polluted water lessens crop yields. जब पानी प्रदूषित हो, गंदा पानी हो, तो उससे फसल की पैदावार कम हो जाती है ना, क्रॉप यील्ड्स पे असर पड़ता है, फसल की पैदावार कम हो जाती है एक तरीके से। सिनोनिम्स दिए हैं कुछ, एंटोनिम्स दिए हुए। अब सिनोनिम्स में हार मानने की बात आ रही है, तो एंटोनिम्स में क्या बात आएगी? सिनोनिम्स में अगर हार मानने वाले शब्द हैं तो एंटोनिम्स में वो शब्द आएंगे जिसमें आप लड़ेंगे, है ना, मुकाबला करेंगे, चैलेंज करेंगे, हार नहीं मानेंगे किसी तरीके से। तो कन्फ्रंट हो गया, चैलेंज हो गया, फाइट हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। जब आप ऑब्जेक्ट करते हैं तो इसी से तो ऑब्जेक्शन बनता है। कन्फ्रंट करते हैं, किसी के सामने खड़े हो जाते हैं, आओ। फ्रंट का मतलब क्या होता है? सामने। कन्फ्रंट जब आप करेंगे तो कोई आपको ललकारेगा तो आप सामने आएंगे उसके, ठीक है मैं लड़ूंगा उससे, हार नहीं मानूंगा, घुटने नहीं टेकूंगा, ठीक। याद रखिएगा कि Yield का मतलब घुटने टेकना, प्रेपोजिशन टू, Yield का मतलब उपज, तो ये नाउन है, ऐसे में तब ये प्लूरल हो जाना चाहिए। अगर आप
मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने ज़रूर इस वीडियो से कुछ अच्छा सीखा होगा। अगर ये सेशन आपको बेनिफिशियल लगा है तो आप इसे लाइक करें। कमेंट बॉक्स में जाके आप ये बता सकते हैं कि आपने क्या खास इस सेशन से सीखा है। आप चाहें तो इसे अपने फ्रेंड्स में शेयर भी कर सकते हैं। एक बार फिर से आप सभी को बहुत बहुत thank you इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। यूं ही मन लगा के पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Happy learning.